हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे condensed milk यानी कि मिल्क मेड, जो कि मार्केट से हम लाते हैं घर पर केक बनाने के लिए या कुछ स्पेशल मिठाई बनाने के लिए। तो मैं इसे घर पर बनाती हूँ हमेशा, और कैसे बनाती हूँ इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा ताकि आपको पूरी रेसिपी समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। नमस्कार दोस्तों, shagun mom kitchen में आपका स्वागत है। तो condensed milk बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ले ली, कोई भी नॉन स्टिक कढ़ाई या रेगुलर कढ़ाई ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा पानी का छींटा डाल देंगे ताकि दूध इसमें चिपके ना। तो अब इसमें दूध डाल देंगे। मैंने एक लीटर दूध लिया है, आप चाहें तो पाँच सौ एम एल का भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें दूध को अच्छे से डाल दिया। अब हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे और मैंने फ्लेम को हाई करके जो है ना इसे अच्छे से गर्म कर लिया। आप चाहें तो इसी वक्त इसमें चीनी डाल सकते हैं। मैं इसे थोड़ा गर्म करने के बाद ही इसमें डालूँगी चीनी। तो ये देखिए ये अच्छे से गर्म हो चुका है जितना मुझे चाहिए, ताकि मुझे पता चला दूध ठीक है, कटेगा नहीं ये दूध अब। तो इस वक्त हम इसमें एक कप चीनी डाल देंगे। ये कप से मेज़रिंग करके मैंने एक कप लिया, अगर वज़न से देखा जाए तो ये दो सौ ग्राम चीनी है। तो चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और एक इसकी ख़ास टिप्स है कि चीनी डालने के बाद आप इसे एकदम बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ेंगे, कंटिन्यूसली इसे चलाते रहेंगे, तभी जाकर के condensed milk परफेक्ट बनेगा, वरना नीचे से ये जल जाएगा। तो इसे इसी तरीके से चलाते हुए हमें तीस से चालीस मिनट तक पका लेना है। मैंने इसे हाई फ्लेम पर पकाया है, आप चाहें तो फ्लेम को मीडियम रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैं चला रही हूँ। देखिए आपको इसे कंटिन्यूसली चलाना है और इसके किनारे के जो साइड में जो मलाई लगी हुई है ना इसे भी निकाल लेना, वरना क्या होगा ना इसके लेयर बन जाएंगे, यानी कि एक मलाई की परत बन जाएगी, जिसकी वजह से आपका condensed milk जो होता है ना स्मूथ नहीं लगेगा। तो आपको फिर क्या करना होगा, उसका भी टिप्स है, उसको छान लेना होगा। तो ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए बहुत अच्छे से हाफ हो चुका है हमारा मिल्क और बहुत अच्छे से कलर आ चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही येलोइश कलर आ चुका है। तो थोड़ी देर और पकाएंगे हम। तो ये देखिए तीस चालीस मिनट पकाने के बाद condensed milk में इस तरीके से गाढ़ापन आ चुका है और कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। मैंने इसे कंटिन्यूसली तीस से चालीस मिनट तक पकाया है, बिल्कुल भी मैंने एक मिनट के लिए भी इसे छोड़ा नहीं है ताकि ये नीचे से लगे ना। और इस तरीके से साइड से मैं स्क्रैप करके इस तरीके से मैं मिक्स कर रही थी ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। तो इस तरीके से चलाकर पकाया है मैंने। आपको मैं दिखा रही हूँ चम्मच से निकाल करके कि कितना स्मूथ बना है ये। ये देखिए इस तरीके का। तो अब हमें क्या करना है, इसी स्टेज पर जो है ना हमें इसमें सोडा डालना है। एकदम परफेक्ट टाइम है इसमें सोडा डालने का। तो मैंने इसमें करीब एक पिंच के करीब सोडा डाला है। इससे क्या होगा ना, आपका जो condensed milk है बहुत ही स्मूथ बनेगा। अगर आप सोडा नहीं डालते हैं तो भी आपका condensed milk का टेस्ट वही रहेगा जो मार्केट वाला रहता है। बट सोडा डालने से दो तरह के फ़ायदे आपको मिलेंगे। एक तो ये लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, यानी कि प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, और दूसरा है इसका एक स्मूथनेस आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से इसमें झाग बनने लगा। जैसे ही मैंने इसमें सोडा डाला है आप देख सकते हैं कि इस तरीके से इसमें एक फेना जैसा हो गया, यानी झाग बन चुका है। ये स्मूथ करता है इसको। तो इस तरीके से मैंने करीब एक मिनट चलाया है, आप देख सकते हैं।
तो अब क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है क्योंकि हमारा condensed milk एकदम परफेक्ट पक चुका है और ये एकदम रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसे अच्छे से कांच के जार में एकदम साफ़ करके आप उसमें डाल करके अच्छे से फ्रिज में रख सकते हैं। एक महीना तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और ना ही इसका टेस्ट में डिफरेंसेस आता है। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट है। आप इससे कोई भी मिठाई बनाइए, केक बनाइए, घर की बनी हुई condensed milk है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। एकदम आपने जो भी इंग्रेडिएंट्स डाला है एकदम घर का ही यूज़ किया है, कोई भी ऐसा चीज़ आपने यूज़ नहीं किया जो हार्मफुल हो। तो चलिए अब इसे ठंडा करके मैं एक बाउल में निकाल कर दिखाती हूँ आपको कि कितना अच्छा कंसिस्टेंसी है इसका। और ये एकदम ठंडा नहीं हुआ, अभी भी ये गर्म है, फिर भी देखिए इसका कंसिस्टेंसी कैसा है, एकदम परफेक्ट है। थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना तो ये बहुत अच्छे से कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ इसको चम्मच से निकाल कर, ये देखिए एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, इससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब आप इसे घर पर ही बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।